हेलो दोस्तो मैं हूण बीद्ध कुमार और आप देख रहे हैं वाइफादो app channel मैं आप लोग को इस व्यूडियों में बताऊंग कि आप लोग Оп फ्स्टोक में आप लोग अपना एक न्यू एकाउंट कैसे ओपेन कर सकते हैं और मैं आप लोग को इस वीडियो में अफ्स्टोक में आप लोग को मैं आप एकाउंट बना कर दिखाऊंगा और मैं आप लोग को यहाँ पर एकाउंट बनाने का पूरा प्रोसेस में आपको यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ एकदम मैं आप लोग को यहाँ पर step by step आप लोग को मैं आप पर process बताऊंगा upstock में तो अगर आप लोग को भी account आप लोग यहाँ पर open करना है तो आप लोग इस video को complete देखें क्योंकि आप लोग को यहाँ पर complete जानकारी मिलेगा तो आप लोग को मैं वीडियो को नीचे में upstock का link मिलेगा तो आप लोग जैसे उस link पर tap करेंगे आप लोग आजाएं कुछ इस परकार के interface पर simple आप लोग को यहाँ पर application को download कर लेना है और download करके जो आप लोग यहाँ पर पहली बार open करेंगे तो आप लोग के सामने upstock का कुछ इस परकार से interface यहाँ पर देखने को मिलेगा तो simple आप लोग को यहाँ पर एक option देखने को मिलेगा create a new account, simple आप लोग को इस पर tap करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस परकार के interface आएगा तो simple आप लोग को यहाँ पर upstroke में account उपन करने के लिए यहाँ पर आप लोग को अपना mobile number डालना है तो चले मैं आप अपना mobile number डालते हैं फिर आप लोग को यहाँ पर which mobile number option पर tap करेंगे मैंने आप लोग को डाला simple आप लोग को यहाँ पर sign up which mobile number पर tap करेंगे आप लोग के सामने कुछ specart bouled आएगा simple आप लोग के नंबर पर OTP आएगा आप लोग निया पर OTP को डालेगए और यहाँ पर आप लोग continue वाले option पर tap करेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना OTP को डाला और मैंने यहाँ निया पर continue वाले option पर tap किया तो आप लोग यहाँ पे कुछ स्परिकार्ट के अंटरंबरे इंटरफेस आएगा सिम्पल आप लोग यहाँपे six pin का अपना six नंबर का है वहुग ind का पीन को ढालना होगा तो चले मैं आप और अपना six नंबर का है जहाँपे में पीन को डाल देता हूं SFS देखने को मिलेगा, जैसा कि मेरा यहां पर open हो रहा है. मुद्वार अपर आप लोग को यहां पर अपना email ID डाला होगा, तो आप लोग को यहां परपना email ID को डाल देते हैं. जैसे कि मैंने अपने यहाँ पे email id को डाल दिया simple आपंड यहाँ पे update वाले option पे tap करेंगे अब आप लोग के यहाँ पे email id पे OTP आएगा simple आपंड यहाँ पे get OTP पे tap करेंगे और आप लोग के यहाँ नीचे में अपना email i maz twists etwa बाणना है पे यहाँ पेंट्स कार्ड और आधार कार्ड को आप लोग को यहाँ पर डालना होगा तो सिंपल अगर आप अधारकार्ड और पर पनीशन नंब्र डालना है उंपना डालना है आप लोग के सामने यहाँ पे कुछ स्पाराड की अंथर पेस्स आपडस कर लेंगे आंप लोग कहा पर जितना भी होता हुआ डाल देंगे आप लोग olmas richer लाग से प्माद से लागла तौन है फिर आप लोग अपना यहाँ पर experience share करेंगे कि आप लोग कितना experience है अगर आप लोग किया पर जीरो experience है और आप लोग यहाँ पर new account open कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ पर lens then to one years पर tap करेंगे फिर आप लोग को यहाँ पर अपना pen card में जो आपका father name है आप लोग यहाँ पर अ इन सभी को fill करने के बाद आप लोग यहां पर simply continue वाले option पर tap करेंगे जैसा कि मैंने यहां पर सारा चीज को मैंने यहां पर fill कर दिया है उसके बाद आप लोग को यहां पर नीचे में I accept करेंगे और आप लोग यहां पर simply continue वाले option पर tap करेंगे जैसे ही आप लोग यहां पर continue वाले option पर tap करेंगे तो आप लोग के सामने कुछ इस परकार के अंडर फेस आएगा और मैं आप लोग को बता दू कि यहाँ पर लिखा रहा है कि कभी-कभी आप लोग को यहाँ पर 200 रुपे, 500 रुपे का आप लोग को यहाँ पर एकाउंट ओपन करने का आपको चार्ज देना परता है तो अभी फिलाल यहाँ पर एकाउंट ओपनिंग का चार्ज यहाँ बिलकुल जीरो है अभी यहाँ पर एक रुपे भी यहाँ पर एकाउंट ओपनिंग का चार्ज नहीं कर रहे हैं और उसके बाद सिंपली आप लोग यहां पर आई वांट है इस्टोक फोर यह आप लोग जीरो के अप्शन पर टैप करेंगे उसके बाद मेरा यहां पर कुछ लोडिंग ले रहा है अब आप लोग यहां पर अपना डिजीटल सिंगनेचर करना होगा और उसके यहां पर अपना सिंगनेचर यहां पर मैंने कर दिया सिंपल आप लोग यहां पर कंटीनी वाले ओप्शन पर टैप करेंगे और यहां पर फिर से आप लोग का यहां पर कुछ इसपकार का लोडिंग लेगा लोडिंग लेने के बाद यहां पर आपको कुछ इसपकार से इं सेस करेंगे और उसके बाद यहां पर आप लोग को डीजी लोकर से आप लोग को अपना यहां पर आधार कार्ट को वेरिफाई करना होगा अब आप लोगको यहांपर अपना आधारनमबर डालना होगा उसके वास आप Newton आपना आधार कार्ट को ढाल दिया है में अधारनमबर को फिर आप लोग यहांपर नेक्स्ट वाले अफ्षण पर टैप करेंगे उसके बाद आप लोग किया पर जो भी आपका यहाँ पर आधार नमबर में आप लोग को यहाँ पर मॉबाईल लंबर लिंक होगा उस नमबर पर आप लोग का ओटी पी आएगा simply आप लोग नहाँ पर ओवाला OTP को आप लोग यहाँ पर डाल देंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना OTP को फिल कर दिया, simply आप लोग यहाँ पर continue वाले option पर टैप करेंगे अब आप लोग को यहाँ पर simply allow वाले option पर टैप करेंगे मेरा यहाँ पर dg local से वीदिफाय हो चुका है अब आप लोग को यहाँ पर अपना एक selfie आप लोग को यहाँ पर अपलोड करना होगा तो चले भी यहाँ पर अपना एक selfie को अपलोड कर देता हूँ जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना selfie को मैंने यहाँ पर डाल दिया, simply आप लोग पर continue करेंगे या नहीं तो आप लोग चाहे तो फिर से little ले सकते हैं हैं So चले मैं आपना continue all your options पर tap करता हूँ अभ आप लोग को यहां पर अपना account number को डालना होगा यानि आप लोग को पर अपना bank account को डालना होगा तो चले मैं आपना देख सकतें साइन आप और आप लोग यहां पर कंटीन्यान का चर्ज नहीं लग रहाँ तो आप लोग यहां पर सिंप्ली continue ओले option पर टैप करेंगे और यहां पर आप लोग का लिखा हुआ आज चुका है congratulations your limit plan offer are on their way simply आप लोग यहां पर continue ओले option पर टैप करेंगे फिर आप लोग के सामने कुछ इस्पकार के अंडरफेस हैगा simply आप लोग यहां पर एस एक्टिवेट दच सेगमेंट आप लोग यहां पर चाहे तो आप लोग इसे चाहे तो बाद में भी चेंज कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है तो मैं आप लोग यहां पर continue ओले option पर टैप करेंगे और यहां पर आप लोग का कुछ इस्पकार आचुका है आपको अब do it later के option पर tap करना है आप लोग को यहाँ पर simply proceed to e-sign करना है आप लोग को नीचे option दिख रहा होगा आपको sign up now simple आप लोग इस पर tap करेंगे और आप लोग के सामने कुछ इस परकार का आपको यहाँ पे nsdl का आप लोग को यहाँ पर website देखने को मिलेगा सब्सक्राइब और यहां पर आप लोग देख सकते हैं e-sign यहां पर सेक्सेस्फुल हो चुका ए और मेरा यहां पर इसाइन होने के बाद आप पर अप्लिकेशन सम्मीट होगा और उसके बद आप लोग कर आप लोग कर आप डिमेट अकणन्ट आप लोग कर तीकाउंट रोत बनकर तयार हो जाएगा। तो चलिए आप मैं आप तीन दिन का वेट में कर लेता हूँ आप लोग को यहाँ पे इमेल में आएगा Congratulations your upstock account is now active यहाँ पे मेरा upstock का account बनकर तयार हो चुका है और यहाँ पे आप लोग को यूजर नेम और आप लोग को यहाँ पर login password आप लोग को दिये दिये जाएगा तो simple आप लोग को यहाँ पे अपना username और password को आप लोग को यहाँ पे copy कर लेना है उसके वाद simple आप लोग को आना है upstock में और आप लोग को यहाँ पे अपना account को login कर लेना है simple आप लोग यहाँ पे login वाले option पे जाएंगे आप लोग यहाँ पर username डालेंगे और आप लोग यहाँ पर अपना password डालेंगे तो चले मैं आप अपना username और password को डाल देता हूं जैसा कि मैंने आप अपना username और password को डाल दिया simple आप लोग यहाँ पर login वाले option पर tap करेंगे और आप लोग को यहाँ पर अपना date of birth का आप लोग को यहाँ पर year को choose करना है तो मैं यहाँ पर simply अपना year को choose करता हूँ और यहाँ पर अब आप लोग का change password आएगा तो आप लोग को यहाँ पर सबसे पहले अपना password को change करना है आप लोग को यहाँ पर अपना old वाला passport डालना है आप लोग को यह new passport डालना है फिर आप लोग को यहाँ पर फिर से new passport डालेंगे और आप लोग यहाँ पर submit करेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना passport को डाल दिया है simple आप लोग यहाँ पर submit वारे option पर tap करेंगे और यहाँ पर आप लोग का password submit हो जाएगा और यहाँ पर आप लोग का upstock में एक confirm account बनकर तयार हो चुका है और आप लोग को यहाँ पर नीचे में सारे option मिलेंगे अब मैं आप लोग को इस वीडियो में मैं आप लोग को और एक दो वीडियो में आप लोग के लिए लेकर आऊँगा जिसमें कि मैं आप लोग को upstock में आप लोग को यहाँ पर कैसे upstock को आप लोग को buy करना है, sell करना है, इसमें आप लोग को कैसे अपना fund erase करना है आप लोग को इसमें अपना deposit कैसे करना है इसमें आप लोग को share को कैसे buy sale करना है इन सभी के बारे में पूरी जानकरी बताऊंगा और इसमें आप लोग को upstock में आप लोग refer करके भी अच्छा खासा amount की earning कर सकते है यहाँ पे आप लोग को मिलेगा refer and earn आप लोग यहाँ पर refer आप लोग यहाँ पर 500 रुपे 800 रुपे तक की आप लोग यहाँ पर income कर सकते है तो आप लोग यहाँ पर upstock में आप अपना account बनाएंगे तो इसमें आप लोग 1000 रुपे 1200 रुपे तक का आप लोग इसमें एक friend को refer करने पर मिलता है तो आप लोग इसमें refer करके भी अच्छा खासा amount की earning कर सकते है इसके लिए आप लोग यहाँ पर upstock में अपना account जरूर बनाएं तो आप लोग को यहाँ पर समझ में आ चुका होगा कि आप लोग upstock में आप अपना खुद का account कैसे बनाएंगे अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं कियें चैनल को subscribe जयो उक्रेचलिया इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं जय ही नुवन दे महतरम